नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोनिका और वेलकम करती हूं आपका अपने चैनल में। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आप कोई हवाई यात्रा करते हैं, चाहे वो इंडिया में हो चाहे वो इंडिया के बाहर हो, कुछ ऐसे इंग्लिश के शब्द हैं जो हमेशा एयरपोर्ट पे एरोप्लेन के अंदर यूज़ होते हैं, जिनका मतलब हमें पता होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हमें उनका मतलब नहीं पता होगा तो हो सकता है कि कुछ जानकारी हमसे मिस हो जाए या फिर कुछ हमें ऐसी बातें ना पता चलें जिनके बारे में हमें पता होना ज़रूरी है। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि वो कौन से 50 ऐसे इंग्लिश के शब्द हैं अगर जिनकी जानकारी हमें पता होती है, जिनका मतलब हमें पता होता है, तो हमारी यात्रा जो है बहुत ही आसान हो जाएगी और, और हम अपनी हवाई यात्रा को एंजॉय करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले नंबर वन तो एयरप्लेन से स्टार्ट करते हैं। जिस भी एरोप्लेन में हम जाने वाले हैं उसको एयरप्लेन बोलते हैं। तो ये तो हो गया नंबर वन। नंबर टू पे आता है वेब चेक इन। आजकल क्या होता है, हमें घर से ही वेब चेक इन करना होता है। मतलब हम वेब चेक इन का मतलब होता है कि जब हमने टिकट खरीद ली, टिकट खरीदने का मतलब तो है कि हम एक हवाई यात्रा करना चाहते हैं और उसके हमने पैसे दे दिए। पर जब हम वेब चेक इन कर देते हैं तो इसका मतलब हमने एयरलाइन को ये कंफर्म कर दिया कि हम पक्का ही उड़ने वाले हैं। क्योंकि अगर हम वेब चेकिंग, अगर अब गाइडलाइंस बदलती रहती हैं, कई बार ऐसे भी होता है कि आपने आखिर के अगर 45 मिनट्स रह गए और वेब चेक इन नहीं किया तो जो एयरलाइन है उसको पूरा हक होता है कि वो टिकट आपकी किसी और को बेच दे। तो वेब चेक इन का मतलब होता है ये कंफर्म करना कि हम जो भी हमारा टाइम है, जो भी हमारा दिन है, उस दिन हवाई यात्रा करने वाले हैं। नंबर तीन पे आता है आईडी कार्ड या फिर पासपोर्ट। अगर हम इंडिया से एक जगह से दूसरी जगह में ट्रैवल कर रहे हैं तब तो हमें कोई भी गवर्नमेंट फ़ोटो आइडेंटिफिकेशन कार्ड चाहिए होता है, जो कि एक आधार कार्ड हो सकता है या लाइसेंस हो सकता है या फिर हमारा पैन कार्ड हो सकता है। पर अगर हम इंडिया से बाहर जा रहे हैं तो डेफिनेटली हमें पासपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है। नंबर फोर पे आता है टर्मिनल। जैसे कि जो बड़े सिटीज़ होते हैं, जैसे दिल्ली हो गया, मुंबई हो गया, तो ये इतने बड़े सिटी हैं कि अगर सारे लोग एक ही जगह से एरोप्लेन में उड़ने लगेंगे तो बहुत ही ज़्यादा कंजेस्टेड हो जाएगा और इतने सारे एरोप्लेन रखने के लिए जगह भी नहीं होती। तो जब कोई सिटी या फिर कोई शहर बहुत बड़ा होता है, जैसे कि दिल्ली है, तो उसके अंदर अलग-अलग टर्मिनल होते हैं। जैसे अगर आप दिल्ली में बात करें तो डोमेस्टिक टर्मिनल है, टी टू टर्मिनल है, टी वन टर्मिनल है। इसका मतलब है जब आपको टिकट मिलेगी तो वहाँ पे ये देख बहुत ज़रूरी है देखना कि आपका टर्मिनल कौन सा है अगर आप किसी भी बड़े शहर से जा रहे हैं। जो छोटे शहर होते हैं जहाँ पे ट्रैफिक बहुत ज़्यादा नहीं होता वहाँ पे ज़्यादातर एक ही टर्मिनल होता है। पर जो भी बड़े शहर होते हैं वो आप अपनी टिकट पे ज़रूर चेक कर लीजिए कि आपकी टिकट के ऊपर कौन सा टर्मिनल दिया हुआ है।
उसके बाद नंबर पाँच पे आता है ट्रॉली। ट्रॉली तो आजकल हम मॉल में यूज़ ही करते हैं, ज़्यादातर इंडिया में ये ट्रॉली जो है वो फ्री की होती है, पर अगर आप यूएसए में जाते हैं या फिर दूसरी किसी कंट्री में जाते हैं वहाँ पे कई बार ट्रॉली जो है चार्जेबल होती हैं, तो आपको कुछ पैसे देने पड़ते हैं ट्रॉली को यूज़ करने के लिए। पर इंडिया में हर जगह ही ट्रॉली फ्री ऑफ कॉस्ट होती है। नंबर सिक्स पे आता है डिपार्चर। डिपार्चर का मतलब होता है जब हम जाने वाले हैं, मतलब कहाँ हम जा रहे हैं। जैसे अगर किसी की दिल्ली से बैंगलोर की फ़्लाइट है तो वो फ़्लाइट जो है कहाँ को डिपार्चर कर रही है, बैंगलोर को। तो अगर आप टैक्सी में आते हैं, कैब में आते हैं या फिर आपको कोई छोड़ने आता है तो आपको डिपार्चर गेट पे जाना है अगर आप फ़्लाइट को पकड़ने वाले हैं। नंबर सेवन पे आता है एयरलाइन काउंटर। अब इंडिया में बहुत सारी एयरलाइन है, इंडिगो है, विस्तारा है, एयर इंडिया है, तो अलग-अलग एयरलाइन के अलग-अलग काउंटर होते हैं। तो जब आप ट्रैवल करते हैं तो आपको ये पता होना चाहिए कि आपकी एयरलाइन कौन सी है। तो जो भी आपकी एयरलाइन का काउंटर होगा आपको वहीं से अपना बोर्डिंग पास मिलेगा, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। नंबर एट, अब हम जब एयरलाइन काउंटर के ऊपर जाते हैं, अब हमारे पास बैग होता है, उसको हम बोलते हैं लगेज, जिस बैग को हमें जमा कराना होता है तो उसको बोलते हैं चेकिंग बैग या फिर लगेज बैग। तो हम एयरलाइन काउंटर पे ऊपर जाते हैं, वहाँ पे हमें बोर्डिंग पास मिलता है। आजकल हम बोर्डिंग पास जो है खुद भी अपने घर से प्रिंट कर सकते हैं, पर जब हमें बैग जमा कराना है तो फिर हमें एयरलाइन काउंटर के अंदर जाना होता है। वो हमारे बोर्डिंग पास के ऊपर स्टैंप लगा देते हैं, ये उसमें नंबर लिखा होता है स्कैनर से कि हमारा बैग कौन सा है, जिससे कि जब हम एयरपोर्ट पे उतरते हैं तो हम अपने बैग को क्लेम कर सकते हैं इन केस अगर वो बैग मिसप्लेस हो जाता है तो। उसके बाद नंबर नाइन पे आता है over size bag. Over size का मतलब है कि हर एक एयरलाइन का एक स्टैंडर्ड साइज़ होता है जो आप उस एरोप्लेन के अंदर ले जा सकते हैं। तो अगर आपका बैग का साइज़ जो भी उनका अलॉटेड साइज़ है उससे ज़्यादा बड़ा है तो उसको बोला जाएगा ओवर साइज़ लगेज। और उसके बाद आता है over weight luggage. Over weight का मतलब है कि अगर कोई एयरलाइन पंद्रह किलो अलाउ कर रही है और आपके बैग का जो वेट है वो बीस किलो है तो इसका मतलब वो बैग जो है ओवर वेट है। अब आप समझ लीजिए कि जो आप सामान भेज रहे हैं वो बहुत डेलिकेट है, उसमें कोई कांच की चीज़ है या फिर आपको लगता है कि कुछ ऐसी चीज़ है जो टूट सकती है, तो फिर आपको काउंटर में ये बोलना पड़ेगा कि मेरा जो सामान है बहुत ही ज़्यादा नाजुक है, मैं चाहती हूँ कि इसको ध्यान से लेके जाया जाए। तो उसके लिए एक स्टिकर लगा देते हैं वो आपके बैग के ऊपर, जिसको बोलते हैं फ्रेजाइल। तो जब भी आपका सामान आपको लगता है कि उसको टूटने का डर है तो आप एयरलाइन काउंटर पे जो भी एयरलाइन का स्टाफ मेंबर है आप उनको बता दीजिए कि मेरे को फ्रेजाइल का जो है स्टैंपिंग चाहिए, जिससे कि मेरा बैग जो है हैंडल विद केयर किया जाए। नंबर इलेवन पे आता है चेक इन। चेक इन मतलब अब कंफर्म हो चुका है कि आप जो है फ़्लाइट के अंदर ट्रैवल करने वाले हैं। बाद नंबर ट्वेल्व पे आता है बोर्डिंग पास। बोर्डिंग पास आपको चेक इन काउंटर से वो देंगे जहाँ पे आपकी लगेज की वो स्कैन करके जो स्लिप होती है वो भी लगा देंगे, जिससे कि ये आप कंफर्म कर सकें कि वो आपका ही लगेज है। और उसके बाद बोर्डिंग पास पे लिखा होता है कि आपकी फ़्लाइट कितने बजे उड़ने वाली है और कौन से गेट से उड़ने वाली है, क्योंकि ये गेट नंबर जो है कुछ ही घंटे पहले पता चलता है। तो बोर्डिंग पास पे लिखा होता है कि क्योंकि एयरपोर्ट तो इतना बड़ा होता है तो उसके लिए अलग अलग गेट होते हैं, तो ज़रूर आप बोर्डिंग पास पे अपना गेट नंबर चेक कर लीजिए कि आपकी फ़्लाइट कौन से गेट से मिलने वाली है। अब जब हम ये अपना बैग जमा कराने के लिए खड़े होते हैं तो वहाँ पे कई बार प्रायोरिटी लाइन भी होती है। प्रायोरिटी लाइन उनके लिए होती है, कई बार फ्रीक्वेंट फ्लायर्स होते हैं जो लोग बार बार ट्रैवल करते हैं, जैसे एयर होस्टेस है तो वो जनरल लाइन में नहीं खड़े होते हैं क्योंकि उनको बार बार ट्रैवल करना होता है, तो उनके लिए एक प्रायोरिटी लाइन होती है। या फिर अगर किसी ने बिज़नेस क्लास की टिकट ली है, बिज़नेस क्लास की टिकट ली है मतलब वो एक महंगी टिकट है, तो उन लोगों को भी प्रायोरिटी मिलती है कि वो लंबी लाइन में खड़े ना होकर बल्कि एक छोटी लाइन में जाके फटाफट अपना चेकिंग प्रोसेस करवा सकते हैं। अब एक तो हो गया हमारा लगेज बैग जिसे हमने जमा करा दिया, दूसरा होता है हमारा कैबिन बैग, मतलब हमारा पर्स हो सकता है, हमारा लैपटॉप बैग हो सकता है जिसे हम अंदर लेके जाना चाहते हैं, तो उसे बोलते हैं कैबिन बैग। हमने अपना चेक इन करा लिया, हमारे को बोर्डिंग पास मिल गया। अब हमें नेक्स्ट पे जाना है सिक्योरिटी चेक। सिक्योरिटी चेक में क्या होता है, हमें जितना भी हमारी बेल्ट है, पर्स है, लेदर की चीज़ें हैं, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक्स है, वो एक ट्रे में डाल के जमा करानी होती है। फिर वो सारी चीज़ें स्कैन होती हैं, तो जब वो सब कुछ स्कैन हो जाता है इसका मतलब हमारा सिक्योरिटी चेक कंप्लीट हो गया। अब हम फ़्लाइट के अंदर बोर्ड करने के लिए रेडी हैं। सिक्योरिटी चेक जब होता है तो वो आपकी बोर्डिंग पास के ऊपर सिक्योरिटी स्टैम्प लगा सक लगा देते हैं या फिर टैग भी हो सकता है, पर आजकल स्टैम्प ही लगती है। तो सिक्योरिटी टैग जब लग जाता है या फिर स्टैम्प लग जाती है, इसका मतलब है कि आपका सिक्योरिटी प्रोसेस जो है वो ख़त्म हो चुका है। उसके बाद नंबर 17 पे बात कर लेते हैं डोमेस्टिक या फिर 18 पे इंटरनेशनल। डोमेस्टिक का मतलब है कि अगर आप इंडिया में ही एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करने वाले हैं तो इसका मतलब आपका डोमेस्टिक एयरलाइन है। पर अगर आप दूसरी कंट्री में जाने वाले थे इसका मतलब आप इंटरनेशनली ट्रैवल कर रहे हैं, तो डोमेस्टिक का और इंटरनेशनल ट्रैवल का सिक्योरिटी चेक अलग होता है। तो ज़रूर ये ध्यान रख लीजिए कि आप डोमेस्टिक से अगर जा रहे हैं, इंडिया में ही एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं, तो आपको डोमेस्टिक वाले सिक्योरिटी चेक में जाना है। अगर आप इंटरनेशनली जा रहे हैं तो आपको इंटरनेशनल वाले सिक्योरिटी चेक में जाना है। अगर आप इंडिया से बाहर ट्रैवल कर रहे हैं तो आपको पासपोर्ट की ज़रूरत पड़ेगी, तो पासपोर्ट के ऊपर उस कंट्री का वीज़ा होना भी ज़रूरी है जहाँ पे आप ट्रैवल कर रहे हैं। हाँ, कुछ कंट्रीज़ ऐसी होती हैं जहाँ पे वीज़ा ऑन अराइवल मिलता है, मतलब कि जब आप वहाँ पे पहुँच जाएंगे तब भी आप वीज़ा स्टैंपिंग कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप थाईलैंड जाते हैं तो आपको इंडिया से वीज़ा लगाने की ज़रूरत नहीं है। आप जब थाईलैंड के बैंकॉक के एयरपोर्ट पे पहुँचते हैं तो वहाँ पे भी आप वीज़ा लगवा सकते हैं।
पर कुछ जैसे यूएस है उसका वीज़ा आपको पहले से ही लगाना पड़ता है, तो अगर आप इंटरनेशनली ट्रैवल कर रहे हैं तो आपके पासपोर्ट के ऊपर वीज़ा होना ज़रूरी है। बाद नंबर ट्वेंटी पे आता है इमिग्रेशन। जब आप इंटरनेशनल ट्रैवल करते हैं तो आपको इमिग्रेशन के थ्रू जाना होता है। वहाँ पे जो स्टाफ मेंबर्स होते हैं वो ज़्यादातर आपसे सवाल पूछते हैं कि आप क्यों उस कंट्री में जाना चाहते हैं जहाँ पे भी आप जा रहे हैं, आपका वहाँ पे एड्रेस क्या होगा, आप कितने दिनों के लिए जाना चाहते हैं। तो काफ़ी लोग कई बार घबरा जाते हैं, इतनी घबराने की ज़रूरत नहीं है, उनका ये रेगुलर प्रोसेस होता है। बस अगर उनको लगे कि कोई इंसान हो सकता है कि ये जेन्युइन नहीं है या फिर कोई गड़बड़ वाला इंसान है, तो उनको पूरा हक होता है कि उसका ट्रैवल जो है वो वहीं पे रोक दे। नहीं तो अगर सब कुछ ठीक होता है तो वो इमिग्रेशन स्टैम्प लगा देते हैं, तो आप अपने एरोप्लेन की यात्रा तब इंजॉय कर सकते हैं। बार क्या होता है, कोई टेक्निकल प्रॉब्लम आ गई या फिर कुछ और मौसम ख़राब हो गया, तो उसकी वजह से कई बार कोई कोई फ़्लाइट डिले हो जाती है। तो जो भी वहाँ पे बोर्ड लगे होते हैं वहाँ पे डिलेड होता है। डिलेड का मतलब आपकी अगर सपोज़ करो नौ बजे की फ़्लाइट थी तो वो अब साढ़े नौ की हो गई, तो इसका मतलब वो डिलेड हो गई है, वो लेट हो गई है। और अगर वहाँ पे बोर्ड के ऊपर ऑन टाइम लिखा हुआ है तो इसका मतलब जो भी आपकी फ़्लाइट का टाइम था वो उतने बजे ही उड़ने वाली है। अगर फिर से आप इंटरनेशनली ट्रैवल कर रहे हैं तो वहाँ पे जब आप सिक्योरिटी चेक क्रॉस कर लेते हैं तो बहुत सारी शॉप आती हैं। तो इंटरनेशनली अगर हम ट्रैवल करते हैं तो उनको बोलते हैं ड्यूटी फ्री शॉप। तो वहाँ पे जैसे कैबिन बैग में एक लिमिटेड अमाउंट ऑफ बैग ही हम ले जा सकते हैं, पर जो भी आप सामान ड्यूटी फ्री से ख़रीदते हैं वो आपको अलाउड होता है एरोप्लेन के अंदर ले जाना। फिर अगर सपोज़ करो आपका सिक्योरिटी चेक हो गया, अभी आपकी फ़्लाइट में उड़ने में कम से कम डेढ़ घंटा है तो आप थक गए हैं, तो वहाँ पे सीट्स बनी होती हैं, उसको बोलते हैं वेटिंग एरिया, जहाँ पे आप आराम से जाके बैठ सकते हैं। आपको अगर कोई शॉपिंग नहीं करनी है तो आराम से आप वहाँ पे जाके बैठ सकते हैं। वहाँ पे रेस्टोरेंट्स भी होते हैं जहाँ पे आप खाना भी खा सकते हैं, तो वहाँ पे वॉशरूम वगैरह सबकी ही फैसिलिटी होती है। वेटिंग एरिया एक तो जनरल एरिया होता है, उसके बाद बिज़नेस लाउंज भी होते हैं जहाँ पे आप आ, या तो अगर आपके पास कोई क्रेडिट कार्ड है तो कई क्रेडिट कार्ड्स के पास ये एक्सेस होता है कि आप बिज़नेस लाउंज में फ्री में भी उसको यूज़ कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड नहीं है पर फिर भी अब आपको लगता है कि आपकी फ़्लाइट जो है ज़्यादा डिले हो गई या फिर चार पाँच घंटे अभी पड़े हैं, तो आप बिज़नेस लाउंज में जा सकते हैं। वहाँ पे जो भी आप खाना पीना खाते हैं वो भी उसकी अमाउंट जो भी आप देते हैं उसी में इंक्लूडेड होता है, तो वहाँ पे आप रेस्ट कर सकते हैं, अपने मोबाइल को यूज़ कर सकते हैं, चार्जर से चार्ज कर सकते हैं और जो भी वहाँ पे मील होती है उनको एंजॉय कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं फिर से गेट नंबर की। आपका जो भी बोर्डिंग पास है उसके ऊपर गेट नंबर डिस्प्लेड होता है। अगर कोई बड़ा एयरपोर्ट है तो उसमें काफ़ी सारे गेट नंबर होते हैं, तो हमेशा ही ये ध्यान रखें कि आपको पता हो कि आपका गेट नंबर कहाँ है, जिससे कि जब भी बोर्डिंग टाइम हो तो आप फटाफट वहाँ पे पहुँच जाएँ।
नंबर ट्वेंटी सेवन पे बात करते हैं लास्ट कॉल। अब क्या होता है कि एरोप्लेन में जाने का टाइम हो गया है और कुछ लोग जो हैं अभी नहीं आए, सपोज़ करो अभी दो लोग नहीं आए हैं, तो एयरलाइन वाले जो हैं उनका नाम अनाउंस करेंगे। अगर वो कुछ समय की उनकी लिमिट होती है, अगर उतने पे भी अनाउंस करने पे भी नहीं आए वो, तो फिर वो बोर्डिंग क्लोज़ कर देंगे। तो अगर वो तब तक नहीं पहुँचे तो फिर उनकी फ़्लाइट जो है उनको वो फ़्लाइट पे नहीं चढ़ने देंगे। तो इसलिए कोशिश करिए कि जो भी हमारे बोर्डिंग पास के ऊपर बोर्डिंग टाइम है तब तक हम अपने जो गेट नंबर है वहाँ पे पहुँच जाएँ। बोर्ड फ़्लाइट का मतलब होता है कि हम फ़्लाइट में एंटर करने वाले हैं, मतलब हम फ़्लाइट के अंदर जब जाते हैं उसको बोलते हैं बोर्डिंग फ़्लाइट। तो अब हम बोर्डिंग फ़्लाइट मतलब अब हम फ़्लाइट के अंदर एंटर कर गए। यहाँ पे भी जैसे प्रायोरिटी लाइन होती है तो प्रायोरिटी बोर्डिंग होती है। सबसे पहले जो बिज़नेस क्लास के लोग हैं उनको प्रायोरिटी दी जाती है। उसके बाद अगर कोई ज़्यादा बुज़ुर्ग है या फिर जिनके साथ बच्चे हैं उसके बाद उनको प्रायोरिटी दी जाती है। उसके बाद फिर जनरल इकॉनमी क्लास के लिए जो है लाइन स्टार्ट होती है। अब हमने प्लेन के अंदर बोर्ड कर लिया, उसके बाद आता है जो प्लेन के ऊपर सामान जहाँ पे रखते हैं उसको बोलते हैं ओवरहेड बिन। तो जो भी अगर हमने कुछ शॉपिंग करी है या फिर हमारा कैबिन बैग है तो हम अपने ओवरहेड बिन के अंदर रख देते हैं। अब हमने सामान जो है ओवरहेड बिन में रख दिया। अब हमें देखना है कि हमारी कौन सी सीट है। जो सब विंडो के साथ होती है उसको विंडो सीट बोलते हैं, उसके बाद मिडल सीट या फिर सेंटर सीट, और जो साइड वाली सीट होती है उसको बोलते हैं आइल सीट। अगर हम प्लेन के अंदर वॉशरूम में जाना चाहते हैं तो वहाँ पे उसको वॉशरूम नहीं कह के लेबोरेटरी कहते हैं। तो जो वॉशरूम एरिया है उसके डोर के ऊपर लेबोरेटरी लिखा होता है, इसका मतलब कि वो टॉयलेट है या फिर वॉशरूम है। और फ्लाइट का उड़ने का समय हो जाता है तो एयर होस्टेस उस टाइम अनाउंसमेंट करती है कि फासन योर सीट बेल्ट। इसका मतलब है कि अब आपको अपनी बेल्ट बांधने का समय आ गया है और जब तक दोबारा उसको नहीं खोलने का सिग्नल आता तब तक आपको उस बेल्ट को लगा के रखना है। ये सारी चीज़ें हमें फ़्लाइट सेफ्टी अनाउंसमेंट में बताई जाती हैं, जहाँ पे हमें बताया जाता है कि हमें बेल्ट को कैसे बांधना है, अगर कोई इमरजेंसी आती है तो कौन से कौन से स्टेप्स हैं जिन्हें हमें लेना है, और साथ के साथ ये भी बताया जाता है कि हमें ट्रैवल करने में कितने टाइम लगेगा और वहाँ का टेम्परेचर कितना है और जहाँ से हम ट्रैवल कर रहे हैं वहाँ का जो है टेम्परेचर कितना है। और ये सारे लोग जो इन चीज़ों को बताते हैं उनको कैबिन क्रू भी कह सकते हैं, उनको फ़्लाइट अटेंडेंट भी कह सकते हैं, या फिर जो फीमेल होती हैं उनको एयर होस्टेस कहते हैं। और जो प्लेन को चलाते हैं उनको कहते हैं पायलट, या फिर कई जगह उनको कैप्टन भी कहते हैं। और एक साथ में होता है को पायलट। को पायलट का मतलब होता है कि अगर पायलट को अगर कुछ थोड़ी देर के लिए अगर रिलैक्स करना है या फिर उसको वॉशरूम जाना है या फिर वो कुछ और कर रहा है तो को पायलट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है उस फ़्लाइट का ध्यान रखना। तो कोई भी फ़्लाइट के अंदर एक पायलट होता है, साथ में एक को पायलट होता है। उसके बाद जब हम एरोप्लेन उड़ने लग जाता है तो कई बार अनाउंसमेंट होती है कि आप फ़्लाइट के अंदर एंटरटेनमेंट यूज़ कर सकते हैं।
तो इसका मतलब है कि अगर आपकी फ़्लाइट के अंदर स्क्रीन लगी है तो आप वो स्क्रीन चला के देख सकते हैं, या फिर अगर उसके अंदर म्यूज़िक लगा है तो आप म्यूज़िक जो है उसको एंजॉय कर सकते हैं। कई बार क्या होता है, एरोप्लेन उड़ रहा होता है तो अचानक से ऐसे शेक करने लग जाता है, तो वो शेक को बोलते हैं टर्बुलेंस। टर्बुलेंस कई बार अगर वेदर ख़राब हो जाए उसकी वजह से आ जाती है, या फिर एरोप्लेन कोई अचानक से स्पीड बढ़ जाए या फिर कम हो जाए तो कई बार एरोप्लेन के अंदर टर्बुलेंस आ जाती है। तो कैप्टन हमेशा अनाउंस करता है कि हम अभी टर्बुलेंस को एक्सपीरियंस कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि थोड़ा शेक ही होगा, तो आप अपनी जो है सीट बेल्ट लगा के रखिए। उसके बाद नेक्स्ट आता है मोशन सिकनेस। टर्बुलेंस के कारण कई लोगों को मोशन सिकनेस भी हो सकती है, मतलब कि एरोप्लेन उड़ रहा है तो उनको चक्कर आ रहे हैं, या फिर कईयों को वॉमिटिंग फीलिंग भी आती है। तो जो आपकी सीट के आगे एक जगह बनी होती है उसके अंदर पेपर बैग्स होते हैं, अगर किसी को वॉमिट आती है तो वो पेपर बैग इसलिए आते हैं कि आप उन बैग के अंदर वॉमिटिंग कर सकें। उसके बाद नेक्स्ट आता है अपग्रेड। मतलब कई बार अगर हमने एक इकोनॉमी क्लास की टिकट ली है और हमें लग रहा है इकोनॉमी क्लास में क्या होता है लेग स्पेस थोड़ी कम होती है, मतलब कि आप लेग को ज़्यादा खोल के नहीं बैठ सकते, तो अगर हम अपनी टिकट को अपग्रेड करना चाहते हैं तो हम उन उसी वक्त कुछ चार्जेस अमाउंट दे के अपनी टिकट को अपग्रेड कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट वर्ड है गैली। गैली वो जगह होती है जहाँ पे एयर होस्टेस खड़े होते हैं, जहाँ पे उन्होंने अपना सामान रखा होता है। अगर खाना मिलने वाला है तो खाना होता है वहाँ पे, या फिर इमरजेंसी से रिलेटेड कोई भी चीज़ें होती हैं वो सारी चीज़ें जो हैं गैली में पड़ी होती हैं। नंबर 43 पे आता है कॉकपिट। कॉकपिट मतलब वो जगह जहाँ पे कैप्टन या फिर पायलट बैठता है, जहाँ पे वो एरोप्लेन का पूरा कंट्रोल सिस्टम होता है। लैंडिंग। लैंडिंग का मतलब होता है कि अब एरोप्लेन अपनी डेस्टिनेशन पे उस जगह पे पहुंचने वाला है जहां पे हम जा रहे हैं, तो अब एरोप्लेन नीचे उतरने के लिए तैयार है, इसका मतलब कि वो लैंडिंग करने के लिए तैयार है। अगर आप इंटरनेशनल ट्रैवल करते हैं तो आपको कुछ फॉरेन की करेंसी भी चाहिए। अगर आप सपोज़ करो यूएस जा रहे हैं तो आपके पास यूएस डॉलर भी होने चाहिए, तो वहाँ पे फॉरेक्स मिलता है एयरपोर्ट के ऊपर ही, तो आपको इंडिया के पैसे कन्वर्ट करा के यूएस के पैसों में अगर चेंज करना है तो उसको बोलते हैं करेंसी चेंज या फिर फॉरेक्स। अब हमारा एरोप्लेन जो है वो लैंड कर गया तो हम जाएंगे। अब हमें अपने सामान को लेना है तो उसको बोलते हैं बैगेज क्लेम, मतलब कि हमें अपना जो सामान हमने जमा कराया था उसे लेना है। तो एरोप्लेन के अंदर अनाउंसमेंट होती है कि आपका बैगेज जो है इस बेल्ट पे आएगा या फिर इस कन्वेयर पे आएगा। कन्वेयर या बेल्ट वो जगह होती है जहाँ पे आपका बैग आने वाला है, तो वो आपको उसका नंबर बता देंगे, तो आपको वहाँ से जाके अपना सामान लेना होगा। अगर आप इंडिया से बाहर जाके वापस इंडिया में आते हैं तो आपको कस्टम ड्यूटी काउंटर पे भी जाना होता है कि आपको दिखाना होता है कि आप फ़ॉरेन से क्या-क्या सामान लाए हैं। अगर उस पर कुछ कस्टम लगना होगा तो आपको कस्टम ड्यूटी देनी होगी, नहीं तो एक ग्रीन चैनल होता है, आप ये डिक्लेयर कर रहे हैं या फिर ये कंफर्म कर रहे हैं कि आपके पास कुछ ऐसा नहीं है जिसके बारे में आप कस्टम दें, तो आप डायरेक्टली ग्रीन चैनल से जा सकते हैं। स्टॉप ओवर या ले ओवर का मतलब है, सपोज़ करो आपको यूएसए जाना है तो आपकी फ़्लाइट जो है लंदन में रुकेगी, तो इसका मतलब है कि आपका ले ओवर जो है फ़्लाइट का लंदन में है, वो कुछ घंटे लंदन में वेट करेगी। दूसरे कुछ पैसेंजर होंगे जो लंदन में ही उतर जाएंगे और कुछ लोग होंगे जो वहाँ से कंटिन्यू ही करेंगे, तो वो कुछ घंटे का जो ले ओवर होता है या फिर स्टॉप होता है उसको बोलते हैं स्टॉप ओवर। और फाइनली जब आप अपनी डेस्टिनेशन पे पहुंच जाते हैं, इसका मतलब है अराइवल, आप वहां पहुंच गए जहां पे आपको जाना है। तो जो अब आपको लेने आने वाले हैं उनको अराइवल गेट के ऊपर जाना है। तो अगर कोई कैब होती है या फिर आपके कोई रिश्तेदार हैं तो इसका मतलब है कि वो अराइवल गेट के ऊपर आने वाले हैं। तो दोस्तों ये थे 50 ऐसे शब्द जो हम कोई भी हवाई यात्रा करते हैं या फिर ट्रैवल करते हैं तो हमारे बहुत ही काम आते हैं, और अगर हमें इनका मतलब पता हो तो हमारी हवाई यात्रा काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाती है। उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो से आपको मदद मिलेगी और आपकी हवाई यात्रा बहुत ही सुखद रहेगी। और अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो ज़रूर आप नीचे कमेंट करके लिख सकते हैं। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Monica. Wish you all health and happiness. Take care, bye, thank you.